हाय एवरीवन, हमने क्लास सिक्स Civics का chapter number two diversity and discrimination को स्टार्ट किया था। आज उसी को कंटिन्यू करते हुए हम पार्ट टू में डिस्कस करने वाले हैं inequality and discrimination को। बच्चों, जिस सोसाइटी के अंदर हम रहते हैं वहाँ पर डिफरेंट टाइप के लोग होते हैं। अब वो डिफरेंट किस तरीके से हो सकते हैं, क्या डिफरेंसेस है, तो वो डिफरेंस हो सकते हैं उनकी लैंग्वेज का अलग हो सकती है, उनकी रिलीजन अलग हो सकते हैं, जिस जगह से वो बिलोंग करते हैं वो रीजन अलग हो सकता है, उनका कल्चर, उनका जो स्किन का कलर है वो अलग हो सकता है। तो इतने सारे डिफरेंसेस के साथ में लोग सोसाइटी के अंदर रहते हैं। अगर हम इन डिफरेंसेस को पॉजिटिवली अच्छी तरीके से एक्सेप्ट कर लेते हैं तो, तो वो क्या बन जाती है, डाइवर्सिटी, जिसके बारे में आप अभी तक पढ़ते आ रहे हो। लेकिन जब हम इन डिफरेंसेस को एक्सेप्ट नहीं करते हैं, लोगों की फीलिंग्स को हर्ट करते हैं, तो वो क्या होती है, discrimination. और discrimination का मतलब होता है भेदभाव करना। सोसाइटी के अंदर discrimination भी अलग-अलग तरीके से होते हैं। पार्ट वन में हमने डिस्कस किया था प्रिजुडाइज और स्टीरियोटाइप को। फटाफट से रिवाइज करो कि हमने प्रिजुडाइज में क्या पढ़ा था। हमने प्रिजुडाइज में डिस्कस किया था कि प्रिजुडाइज एक ऐसी सोच होती है हमारे दिमाग में कि जिनको हम नहीं जानते हैं, जो हमसे बिल्कुल स्ट्रेंजर हैं, उनके लिए अपने दिमाग में हम एक नेगेटिव सोच बना लेते हैं कि वो हमसे पूरी तरह से अलग हैं, वो गलत हैं, ठीक है। और हम सोचते हैं कि हम उनसे बेस्ट हैं, वो हमसे कम हैं। स्टीरियोटाइप में हमने क्या डिस्कस किया था, हमने डिस्कस किया था कि अपने दिमाग में किसी के लिए एक इमेज बना लेना। फॉर एग्जाम्पल, हम अगर लड़की की बात करते हैं तो हम कहते हैं कि दुनिया की सारी की सारी लड़कियां सेम होती है। अपने दिमाग में एक इमेज बना ली लड़की के लिए, क्या वो सही है? नहीं है। सारी लड़कियां अलग होती हैं। अगर हम बात करें बॉयज़ की, अगर हम बॉयज़ की बात करते हैं तो हम सोचते हैं कि दुनिया के सारे के सारे बॉयज़ सेम होते हैं, जो कि ऐसा नहीं होता है। सारे बॉयज़ अलग होते हैं, सारी गर्ल्स अलग होती हैं, सब कुछ अलग होता है। तो एक स्टीरियोटाइप भी क्या एक सोच है जो हम अपने दिमाग में बना के रखते हैं। आज हम बात करेंगे कि इनइक्वलिटी से किस तरीके से discrimination होता है। तो सबसे पहले हमको अंडरस्टैंड करना होगा कि इनइक्वलिटी का मतलब क्या होता है। इनइक्वलिटी को हिंदी में कहा जाता है असमानता। Inequality is the situation in which people are not equal on the basis of economic condition and opportunities available to them. तो यहाँ पर ध्यान देने वाली दो चीज़ें हैं कि पहली बात तो क्या है कि उनकी इकोनॉमिक कंडीशन है वो बराबर नहीं होती है और उनको जो अपॉर्चुनिटीज़ मिलती है वो उनको बराबर नहीं मिल पाती। एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे कि कोई बॉय ए है और ये बॉय बी है। बॉय ए को बहुत अच्छे से पढ़ाया, उसको अच्छी जॉब लगा दी, सब कुछ किया, लेकिन बॉय बी को ना तो अच्छे से पढ़ाया ना उसकी जॉब लगी। अब आप मुझे एक बात बताओ कि बॉय ए के पास में तो सारी चीज़ें थी तो, तो वो क्या बन गया, रिच बन गया। लेकिन बॉय बी के पास में हमने इसको सारी चीज़ें नहीं दी, सारी अपॉर्चुनिटीज़ नहीं दी, उसको हमने नहीं पढ़ाया, तो क्या ये रिच बन पाएगा? नहीं बन पाएगा। क्यों? क्योंकि हमने इसको स्टार्टिंग से कुछ भी नहीं दिया, तो ये तो क्या बन गया, पुअर बन गया। तो इसका मतलब क्या हुआ कि ना तो हमने इनको इक्वल अपॉर्चुनिटी दी आगे बढ़ने के लिए और ना ही अब इनकी क्या है इक्वल जो इनकी इकोनॉमिक कंडीशन है। क्यों? क्योंकि ये तो क्या है बहुत पैसे वाला है ए तो, लेकिन बी क्या रह गया, पुअर रह गया, ठीक है।
तो आपको समझ में आया कि इनइक्वलिटी का मतलब क्या हुआ कि जो इनकी इकोनॉमिक कंडीशन है, इनके पास में जो पैसे होते हैं वो भी बराबर नहीं है और इनको जो अपॉर्चुनिटीज़ दी गई थी वो भी उनको बराबर नहीं दी गई थी। तो वो क्या कंडीशन होती है? वो होती है इनइक्वलिटी। अब हम बात करते हैं discrimination की। Discrimination is an act when a person is treated unequally and differently on the basis of caste, religion, language, color, economic condition. जब हम किसी के साथ में उसकी कास्ट, रिलीजन, लैंग्वेज, कलर या उसकी इकोनॉमिक कंडीशन की वजह से उसके साथ में अगर हम अनईक्वल मतलब कि बराबर का व्यवहार नहीं करें, उसको अलग से फील कराएँ, उसको बुरा फील कराएँ, तो फिर वो क्या कहलाता है? वो कहलाता है discrimination, जिसको हम हिंदी में क्या कहते हैं? भेदभाव करना। सो, यहाँ पर हम बात करते हैं कि इकोनॉमिक इनइक्वलिटी की वजह से सोसाइटी में किस तरीके से discrimination होता है। तो बात करते हैं यहाँ पर रिच और पुअर की। देखिए, अगर एग्जाम्पल लेते हैं हम कि एक शोरूम है, वहाँ पर एक अमीर आदमी भी खड़ा है और एक गरीब आदमी भी खड़ा है, ठीक है। सबसे पहले बात करते हैं हम अमीर आदमी की। अमीर आदमी अंदर जाएगा, उसके पास में बहुत महंगी गाड़ी है, बहुत स्टाइलिश उसने कपड़े पहन रखे हैं, बहुत महंगी वॉच है। जब वो अंदर एंटर करेगा तो उसका गेट खोला जाएगा, उसका बहुत अच्छे से welcome किया जाएगा, उसको बोला जाएगा कि सर पानी लेंगे आप, चाय लेंगे आप, कोल्ड ड्रिंक लेंगे, क्या लेंगे, उसकी बहुत अच्छी तरीके से उसकी खातिरदारी की जाएगी। लेकिन अगर जब गरीब आदमी अंदर जाएगा तो पहली बात तो उसका गेट ही नहीं खोला जाएगा, उसकी शक्ल देख के उसको भगा देंगे कि अरे ये तो गरीब आदमी, हटाओ इसको, ये क्या खरीदेगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पर कि अमीर आदमी को अंदर घुसाया गया, उसके साथ में बहुत अच्छी तरीके से ट्रीट किया गया, लेकिन गरीब आदमी को अंदर तक घुसने नहीं दिया। तो ये क्या है? ये है discrimination. किसके हिसाब से? इकोनॉमिक इनइक्वलिटी की वजह से, क्योंकि रिच के पास में बहुत सारा पैसा है लेकिन पुअर के पास में पैसा नहीं है। तो ये क्या है? एक तरीके से भेदभाव है। बच्चों, गरीब आदमी को ना बहुत प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है, जैसे कि they can not meet their basic needs of food, clothing and shelter. मतलब उनको खाने के लिए खाना नहीं मिलता है, पहनने के लिए कपड़े नहीं मिलते, रहने के लिए उनको घर नहीं मिलता है। They are discriminated in offices, hospital, school etcetera. चाहे वो ऑफिस में जाए, चाहे वो किसी हॉस्पिटल में जाए या फिर स्कूल में जाए, उनके साथ में हमेशा भेदभाव होता है। They are treated badly everywhere. वो जहाँ जाते हैं उनके साथ में बहुत बुरी तरीके से बिहेव होता है। इसलिए बच्चों, जब आप पढ़ लिख के अच्छे बड़े आदमी बन जाओ तो आप एक बात हमेशा करना कि आप कभी अमीर और गरीब के बीच में भेदभाव मत करना, क्योंकि एक गरीब आदमी को बहुत बुरा लगता है जब उसके साथ में सोसाइटी के अंदर discrimination होता है। Some people may experience both kinds of discrimination. अब यहाँ पे बात की जा रही है बोथ काइंड ऑफ discrimination, कौन कौन से? They are poor. तो सबसे पहला तो क्या हो गया कि भाई पुअर है तो उनके साथ तो वैसे ही भेदभाव हो रहा है। दूसरी बात क्या है कि वो ऐसे ग्रुप से बिलोंग करते हैं जिनकी कल्चर की कोई वैल्यू नहीं करता। तो ये यहाँ पे बात कर रहा है दो टाइप के discrimination की। तो किन लोगों के साथ में discrimination हो रहा है इस टाइप का? तो सबसे पहले हम बात करते हैं ट्राइबल की। तो देखिए बच्चों, ट्राइब का मतलब क्या होता है कि वे लोग जो कि जंगलों में रहते हैं, उनके पास में रिसोर्सेज की बहुत कमी होती है। रिसोर्सेज नहीं होने के कारण एक तो वो पुअर है और दूसरी बात क्या है कि इनके कल्चर की कोई वैल्यू नहीं की जा रही है, उनको एजुकेशन नहीं है, तो उनको बहुत सारे discrimination को फेस करना पड़ता है।
नेक्स्ट है हमारा रिलीजन। तो कुछ ऐसे रिलीजन के लोग हैं, एग्जाम्पल लेते हैं हम मुस्लिम। हमने लास्ट पार्ट में डिस्कस किया था कि मुस्लिम अपनी लड़कियों को पढ़ने नहीं भेजते, तो उसके पीछे रूट कॉज क्या है, मेन कारण क्या है? क्योंकि एक तो वो गरीब हैं, गरीबी के कारण वो अपने बच्चों को पढ़ा नहीं पाते हैं, ठीक है। तो एक हो गया हमारा रिलीजन। तो इनको भी क्या है ना कि दो तरीके डिस्क्रिमिनेशन को फेस करना पड़ता है। कुछ ऐसे रीजन्स होते हैं, कुछ ऐसी जगह होती है जहाँ पर लोग पिछड़े रहते हैं, ठीक है, उनको प्रॉपर सोर्स नहीं मिल पाते, रिसोर्सेज नहीं मिलने के कारण एक तो वो गरीब रह जाते हैं और उनके कल्चर की कोई वैल्यू नहीं होती। तो कुछ लोग बहुत टाइप के डिस्क्रिमिनेशन को फेस करते हैं। बच्चों, हमारी सोसाइटी में कास्ट को लेकर भी भेदभाव किया जाता है। कास्ट का मतलब होता है जाति को लेकर, ठीक है। तो यहाँ पर हम अभी डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की बात करेंगे कि उनके साथ में किस तरीके से उनकी कास्ट को लेकर भेदभाव किया गया था। तो सबसे पहले उनका हल्का सा इंट्रोडक्शन देख लेते हैं। Doctor Bhimrao Ambedkar considered as the father of Indian constitution. तो आप सोचोगे कि ये इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन क्या है, तो एक सिंपल वर्ड में अगर आपको मैं समझाऊं तो कॉन्स्टिट्यूशन में क्या होता है, एक ऐसी रूल बुक होती है जिसके अंदर कुछ रूल्स लिखे होते हैं कि हमारी गवर्नमेंट किस तरीके से काम करेगी, लोग किस तरीके से काम करेंगे, उनको कौन-कौन से रूल को फॉलो करना होगा, हमारी जो कोर्ट है वो किन रूल को फॉलो करेगी। तो सारे के सारे जो रूल्स लिखे होते हैं वो लिखे होते हैं इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को, ठीक है। और इसको बनाने वाले कौन है, तो उसको बनाने वाले हमारे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। इनको दलित के नेता भी कहा जाता है क्योंकि इन्होंने जो दलित होते हैं, दलित का मतलब क्या होता है, ऐसे लोग जो कि लोअर कास्ट से होते हैं, उनको अनटचेबल कहा जाता है, उनके समाज में उनके साथ डिस्क्रिमिनेशन होता है। तो ये दलितों के नेता हैं और इन्होंने दलितों के राइट्स के लिए लड़ाई की थी। He was born into Mahar caste which was considered as untouchable. इनके जो जन्म हुआ था वो माहर कास्ट में हुआ था, जो कि क्या है, एक अनटचेबल कास्ट है, मतलब एक ऐसी कास्ट जो कि क्या है, लोअर कास्ट है, जिसको सोसाइटी में रेस्पेक्ट नहीं मिलती है। तो आगे हम इनकी स्टोरी को डिस्कस करते हैं। बच्चों, ये कहानी 1901 की है, जब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर केवल 9 साल के थे, ठीक है। वो अपने भाई और कज़न के साथ में अपने पापा से मिलने जा रहे थे जो कि कोरेगांव में जॉब करते थे। तो कहानी शुरू होती है बहुत देर तक वेट करने के बाद में कोई वापस नहीं आया। An hour elapsed and the station master came to inquire. एक घंटा हो चुका था तो स्टेशन मास्टर उनसे पूछने के लिए आया। उसने कहा कि अपना टिकट दिखाओ। We showed him, तो, तो उसने उन्होंने दिखा दिया। He asked why we tarried. उसने पूछा कि आप वहाँ पर क्यों रुके हुए हो। We told him that we were bound for Koregaon. उन्होंने कहा कि हमें कोरेगांव जाना है, लेकिन हम अपने पापा का या फिर वो उन्होंने कहा था कि वो अपने सर्वेंट को भेजेंगे तो उनका वेट करें, लेकिन ना तो कोई पापा आए ना ही कोई उनका सर्वेंट आया और हमें ये भी नहीं पता कि कोरेगांव जाना कैसे। We were well dressed children. हमने बहुत अच्छी तरीके से कपड़े पहन रखे थे, बहुत स्मार्ट लग रहे थे। From our dress dress और talk no one could make out that we were children of the untouchable.
जिस तरीके से हमने कपड़े पहन रखे थे, हमारा बोलने का जो तरीका था, कोई भी ये नहीं कह सकता था कि हम अनटचेबल है, मतलब कि हम लोअर कास्ट से हैं। Indeed, the station master was quite sure we were Brahmin children and was extremely touched at the plight in which he found us. तो उनको जो स्टेशन मास्टर था, बच्चों को देख के उसको लग रहा था कि ये तो कोई पक्का ब्राह्मण है, क्योंकि उस वक्त ब्राह्मण लोग बहुत अच्छी तरीके से कपड़े पहनते थे, अच्छी तरीके से उनके बात करने का तरीका था। तो उस स्टेशन मास्टर को लगा कि ये भी कोई ब्राह्मण के बच्चे हैं। As is usual among the Hindus, the station master asked us who we are. Without a moment's thought, I blurted and that we were Mahars. Mahar, one of the communities which were treated as untouchable in the Bombay Presidency. तो बच्चों, सबसे बात अब बड़ी बात क्या हो गई कि स्टेशन मास्टर ने उनसे पूछा कि बेटा बताओ आप कौन हो। तो अंबेडकर ने बिना रुके फटाफट से बोल दिया कि हम माहर हैं। अब गई भैंस पानी में। उन्होंने कहा कि शिट, अब जो स्टेशन मास्टर था उसको तो पता चल गया कि ये अनटचेबल है। अब जो स्टेशन मास्टर था उसकी शक्ल देखने वाली थी। His face underwent a sudden change. उसकी शक्ल बदल गई, उसका बिहेवियर बदल गया। We could see that he was overpowered by a strange feeling of repulsion. अब स्टेशन मास्टर बहुत अजीब सा लगा कि अरे यार ये तो अनटचेबल्स हैं, इनसे मैं बात कर रहा था। As soon as he heard my reply, he went away to his room and we stood where we are. जैसे ही उसने रिप्लाई सुना कि वो लोग माहर हैं, वो वहाँ से चला गया और बच्चे बेचारे वहीं पे वेट करने लगे। 15 to 20 minutes elapsed, the sun was almost setting. 15-20 मिनट हो चुके थे, सनसेट होने वाला था। Our father had not turned up, nor had he sent his servant, and now the station master had also left us. शाम होने वाली थी, ना तो पापा आए, ना तो उनका कोई सर्वेंट आया, और स्टेशन मास्टर भी अपने रूम में जाके बैठ चुका था। अब बच्चे अकेले परेशान होने लगे। We were quite bewildered and joy and happiness, which we felt at the beginning of the journey, gave way to a feeling of extreme sadness. जो एक्साइटमेंट के साथ में वो कोरेगांव जाना चाहते थे, अब वो पूरी तरह से सैडनेस में चेंज हो गई, क्योंकि वेट करते करते इतना टाइम हो चुका था। और दूसरी बात क्या है कि जब स्टेशन मास्टर था, उनका जो रिस्पॉन्स था ना, उसको देख के भी उनको बहुत बुरा लगा। After half an hour the station master return and asked us what we propose to do. आधे घंटे बाद में स्टेशन मास्टर वापस आया और उन्होंने बच्चों से पूछा कि भाई क्या विचार है, आगे क्या करना है, या फिर यहीं बैठे रहोगे। We said that if we could get a bullock cart on hire we would go to Koregaon and if it is was not very far we would like to start straight away. तो बच्चों ने कहा कि देखो अगर हमको बुलक कार्ट मिल जाती है, कोई बैलगाड़ी मिल जाती है, क्योंकि उस वक्त बैलगाड़ी चलती थी, तो हमको किराए पे दिला दो, अगर कोरेगांव पास में ही है तो हम अभी निकलना चाहेंगे।
There were many bullock carts playing plying for hire, but my reply to the station master that we were Mahar had gone round among the cartmen and not one of them was prepared to suffer being polluted and to demean himself carrying passengers of the untouchable classes. तो उनको अब प्रॉब्लम क्या होगी कि जो बुलक कार्ट वाले बाहर जो लोग बैठे थे उन्होंने भी सुन लिया कि जो बच्चे हैं वो माहर जाति के हैं, जो कि क्या एक अनटचेबल है। तो अनटचेबल को तो छू भी नहीं सकते, ठीक है, क्योंकि उनको लगता है कि ये तो गंदे लोग होते हैं, इनको छू भी नहीं, छूने से भी बहुत ज़्यादा हम गंदे हो जाएंगे। तो वो उनको अपने एक बुलक कार्ट में बैठाने नहीं वाले थे। बहुत प्रॉब्लम हो गई, ना तो उनको बुलक कार्ट मिल रही थी, ना तो कोई हेल्प मिल रही थी, ना तो उनके कोई पापा आए। We were prepared to pay double the fare but we found that money did not work. हमने ये प्लान किया कि जो किराया है उससे डबल देते हैं, अगर हम कोई ले जाएगा तो हम डबल दे देंगे, लेकिन फिर भी डबल देने का भी कोई मतलब नहीं था। क्यों? क्योंकि यहाँ पर प्रॉब्लम आ रही थी कि जो उनकी कास्ट थी ना वो अनटचेबल थी। अब जब डबल दो चाहे ट्रिपल दो चाहे सारे के सारे रुपए दे दो, वो लोग अपनी बुलक कार्ट में इनको नहीं बैठाएंगे क्योंकि ये बच्चे क्या हैं, अनटचेबल हैं। The station master who was negotiating on our behalf stood silent, not knowing what to do. जो स्टेशन मास्टर बच्चों को थोड़ा सा हेल्प करना चाहता था, वो उनसे बातचीत कर रहा था कि बच्चों को ले जाओ, अब वो भी कुछ नहीं कर पा रहा था, वो भी, उसको भी समझ नहीं आ रहा था कि अब मैं क्या करूँ। तो बच्चों आपको इस कहानी से क्या समझ में आया कि बच्चे दिखने में बहुत वेल ड्रेस थे, उनकी बात करने का तरीका बहुत अच्छा था, बच्चों में कोई प्रॉब्लम नहीं थी, लेकिन बस एक वो वर्ड था ना माहर, उससे सब गड़बड़ हो गई। वो जो कास्ट है उस कास्ट की वजह से सारा खेल खराब हो गया। जो बच्चे जाने वाले थे अपने पापा के पास में वो बहुत दुखी हो गए, परेशान हो गए, क्योंकि पहली बात उनके पापा लेने नहीं आए, दूसरी बात है कि उनकी कास्ट की वजह से ना तो उनको उससे कोई बात करने वाला था, ना उनको अपनी बुलक कार्ट में कोई बिठाने वाला था। तो आप देख सकते हैं कि केवल एक कास्ट के नाम से किस तरीके से छोटे-छोटे बच्चों के साथ में डिस्क्रिमिनेशन होता है। सो, बच्चों हमने पार्ट टू में इनइक्वलिटी एंड डिस्क्रिमिनेशन को कंप्लीट किया। वीडियो कैसा लगा वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना है। मिलते हैं आपसे थर्ड पार्ट के साथ में, तब तक के लिए take care and have a good day.